असलम अलेकुम दोस्तों इस वीडियो के मादम से मापको कुछ जरूरी इंपोर्टन्ट जानकारी बताएंगे अगर आप साओधी अरब के अंदर पहली बार जा रहे हो या दूसरी बार जा रहे हो तू भी आपको इस वीडियो को देखना चाहिए क्योंकि साओधी अरब के अब ही इस बीजा पर आपको सेलरी क्यों जादा मिलती है और सेलरी से जादा पैसा आपको क्यों मिलता है इसके बारे में डिटेल बताएंगे और रिलेटर जानकारी भी इस वीडियो में आपको पूरी जाक मिल जाये दोस्तों वीडियो में आगे बश्ट में आप पुदा दे कि साओधी अरब में जब भी आप जाते हो या जाने के बारे में सोचते हो तो वहाँ पर जाने से पहले ही आपके मन में सवाल होते हैं कि हम जाद से जादा साओधी अरब के अंदर जाकर पैसा कमाएं इसके अलावा बाकि अगर किसी भी country के अंदर आप जाने के बारे में सोचते हो तो भी वहाँ पर ऐसा ही आप सोचते होंगे लेकिन जब वहाँ पर जाते हो तो वहाँ पर आपको time पर salary ही नहीं मिलते इसके अलावा वहाँ पर जादा पैसा कैसे कमा सकते हो उसके बारे में नहीं पता होता तो ऐसे में इस वीडियो के माधन से हम आपको कुछ ऐसी जानकरी बताएंगे और ऐसे वीजा के बारे में बताएंगे जिसमें आप जाद से जादा पैसा कमा सकते हो चाहे आप सौधी अरब जा रहे हो या कोबायत, कतर, बहरेन, मसकट, उमान, दुबई, किसी भी कंड्री मे अभी जा रहे हो तो यहां पर जरूरी सब से पहले आपको यह जान लेना है कि वहां पर आपको जाने से पहले आपको क्या-क्या गलती नहीं करना है, जरूरी बात आपको ध्यान रखना है कि बीजा लेने से पहले ही आपको बीजा देने वाले से बात करना है कि हमारा जो व वहां पर आप दूसरा काम नहीं कर सकते हो। लेकिन एक बात का और आपको खादर रखना है कि वहां का आपका जो कपिल है वो कैसा है क्या अच्छा है या क्या खराब है उसके बारे में भी आपको पहले ही जानकर ले लेना है अगर वो company या कपिल अच्छा है तो आप पूरी पर घर खाते में जाते हैं तो ही ये काम मिलता है वरना आपको पूरी तरह से जो आजाद बीजा वाले हैं या इस तरह के काम करने वाले हैं जो बाहर काम करने वाले हैं तो यहां पर ध्यान रखना यही है कि आपको उसी का बीजा लेकर जाना है और पूरी तरह से आप काम करक के अंदर का काम नहीं जो बन रही है बिल्डिंग उनके अंदर के काम को वहां पर अगर करते हो यानि जो बिल्डिंग बनती हैं जो वहां पर हारस बोलते हैं अगर ये काम पर आप जाते हो तो पूरी तरह से सेलरी से ज्यादा पैसा कमा सकते हो